जब हम बात्रूम में दिवारों पर टाइल्स लगाते हैं तो हमें दो-तिन पॉइंस का ध्यान देना होता है तो सबसे पहला आता है कि आपको style decide करना है कि आपके बात्रूम के लिए कौन सा style best है तो आप पहले वो decide कीजिए तो अगर आप tiles लेने जा रहे हो तो अपना जो tiles है किस तरह का style आपको design चाहिए या decorative bathrooms में कई लोग जैसे simple prefer करते है जो minimalist जो दूसरा कोई unique patterns जैसे geometric patterns आता है तो वो कोई-कोई पसंद करते है तिसरा आता है आपका decorative tiles जो इस video में मैंने ज्यादा तर use किया है तो वो ज्यादा use करते है क्योंकि उनको एक bold look bathroom में दीखना अच्छा लगता है तो दूसरा important point है कि आप आपका दीवार का size decide कीजिए तो आप उसके according जो है tiles कितने size का आपके bathroom के लिए चाहिए अगर आपका bathroom छोटा है तो मैं तो बोलता है आप बड़ा tiles select कीजिए ताकि आपका जो बातरूम में और बड़ा दिखने लगेंगे वो tiles लगाने के बाद लेकिन जो बड़ा tiles है वो fitting करने में थोड़ी difficulty होती है लेकिन जो छोटा tiles है वो दिखने में looks भी अच्छा लगता है लेकिन उसके लिए आपको grouting और cutting ज्यादा करना पड़ता है तिसरा है आपका budget तो आप जब आप कुछ tiles लगाते हो तो आप अपना budget पहले decide करके लिजिए अगर आपको quality materials अच्छा वाला चाहिए तो आपको थोड़ा budget में बड़ा के रखना पड़ेगा अगर आपको थोड़ा मतलब ज्यादा पैसे खर्चा नहीं करना है तो यह तो आप जबी budget बनाएंगे तो आपको clarity मिलेगा कि कितना पैसा खर्चा होने वाला है क्या है ताके बाद में आप जबी tiles लेने जाते हो तो आपको कोई तकलिफ ना हो तो आप एक mindset बनाके रखें कि मैं कितना expense कर सकता हूं और फिर उसके according आप अपना tiles बनाके रखें मतलब चौबता है कितना tiles आपको चाहिए बात्रूम के लिए कितना tiles यूज होने वाला है तो पहले आप budget बनाके रखें स्टाइल डिसाइड कीजिए कौन सा tiles आपको चाहिए designs और तिसरा है फिर कि आपके जो बात्रूम में कितना tiles यूज होने वाला है वह count करके रखें तो उसे square footage of your bathroom उसे कैए quickly आपको एक idea मिल जाएगा कि कितना tiles यूज होने वाला है तो आप map करके लेके रखें पहले तिस चोथा point है आप ज्यादा low quality वाला मत लीजे कई लोग कैसे low quality का tiles ले ले लेते फिर बाद में पस्ताना पड़ता है उनको क्योंकि उसका maintenance ज्यादा आता है पहले तो आपको सस्ते में मिलेंगे लेकिन जबी हम fitting करने के बात जैसे दीरे-दीरे उसको पानी लगता है या तो आप सस्ता वाला ज्यादा भी मत देखें मेडियम रेंज का भी मिलता है इसमें मैंने जो tiles यूज के सब मेडियम रेंज के और ceramic tiles से इसमें ज्यादा तर और दुसरा भी है stone tiles वो भी ज्यादा यूज होते है तो आपके according जो भी आपको सही लगता है आप उसके according आप सेलेक कर सकते है लेकिन आप थोड़ा अच्छा quality का ही material लेजिए ताकि के कुछ अगर आप chemical गिरे tiles पे जैसे साबून हो गया या शैंपूस हमारे जो कपड़े दोते हैं तो जो डिटेजन पाउडर वोगेरा गिरता है उसके पर जाग हो गेरा तो जल्दी खराब ना हो ताकि आपको उसमे मीडियम रिंज का ही लीजिए अच्छा वाला और खलर साप अपना पहले डिसाइड करके लीजिए कौन सा डिसाइड कलर आपको लगाना है आपके बातरूम के लिए light अच्छा रेगा या dark रेगा कोई लोग dark कलर पसंद करते कोई light कलर पसंद करते तो according आप सिलेक करके लि आपका डिजाइन बातरूम का डिजाइन भी अच्छा दीखेगा आप बातरूम भी बड़ा दीखने लगता है और तीसरा जो आपको अंधेरा पर नहीं लगेगा तो आप जबी बात तुम कायस लगाते हो तो आप अपने वेंडर से पूछिए कि कितना खर्चा हुआ क्या है तो आप उसे एक एस्टिमेट कोटेशन पूछ के रखिए ताकि आपको आगे काम चालू करने के बाद कोई चेंजेस ना करना पड़े बजेट के अकॉर्डिंग तो आप उसे फाइनल पूछा पूछ के लिजेए कि इसमें कोई एडेन चार्जस तो नहीं है जैसे कि ठेकेदार कभी-कभी शुरू में बताते नहीं है जैसे काम चालू करने के बाद अपना एक्स्ट्रा चार्ज लगाना चालू कर देता यह ने वह ने तो आप उनसे टोटल पूछ के लिजेए इसमें टाइल के साथ में और क्या-क्या खर्चाएगा जैसे कि सिमेंट हो गया कुछ पी-ओ-पी जो मैं तो बोलता हूं आप दो-तिन वेंडर से आप कोटेशन मंगा के रखे तो आपको एक आइडिया मिल सकते हैं कि मार्केट में क्या रिंच चल रहा है क्या प्राइज है तो आप उसमें जो भी अगर आपको कोई पसंद आता है तो आप उसके साथ बैठके बार्गें कर सकत क्योंकि अगर आपके बस दो-तिन ओप्शन एवेलेबल है तो फिर आप उसको बोल सकते हो कि सामने ओला मेरे से उस कम ले रहे पैसा तो आप इतना मैंगा तो दीरे दीरे वह भी बार्गें करेगा फिर कम हो जाएगा तो आप दो-तिन जन से कोटेशन मंगा के रहेगे वो बेटर रहेगा आपके लिए और आपका कोई सावाल है तो आमें कमेंट बॉक्स में बताएए मैं कोशिश करूँगा कि आपके सारे सावालों का जवाब दे सको तो फ्रेंस यादि मेरे वीडियो साबको पसंद आती है तो लाइक और सब्स्राइब करना ना भूलिए तैंक क्यों करूं आती है तो आमें कि आती है तो आती है तो घुटिए